C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है पाठ संख्या छह, Jansankhya. इस पाठ में कुल नौ पृष्ठ हैं। ये पाठ पृष्ठ संख्या छप्पन से शुरू होता है और पृष्ठ संख्या चौसठ पर खत्म होता है। Jansankhya. क्या आप मानव रहित विश्व की कल्पना कर सकते हैं? संसाधनों का उपयोग एवं सामाजिक तथा सांस्कृतिक वातावरण का निर्माण कौन करता है? समाज एवं अर्थव्यवस्था के विकास में मानव का महत्वपूर्ण योगदान होता है। मानव संसाधनों का निर्माण एवं उपयोग तो करते ही हैं, वे स्वयं भी विभिन्न गुणों वाले संसाधन होते हैं। कोयला तब तक चट्टान का एक टुकड़ा था जब तक कि मानव ने उसे प्राप्त करने की तकनीक का आविष्कार करके उसे एक संसाधन नहीं बनाया। प्राकृतिक घटनाएँ जैसे बाढ़ या सुनामी जब किसी घनी आबादी वाले गाँव या शहर को प्रभावित करती हैं, तभी वो आपदा बनती हैं। इसलिए सामाजिक अध्ययन में Jansankhya एक आधारी तत्व है। ये एक संदर्भ बिंदु है जिससे दूसरे तत्वों का अवलोकन किया जाता है तथा उसके अर्थ एवं महत्व ज्ञात किए जाते हैं। संसाधन, आपदा एवं विनाश का अर्थ केवल मानव के लिए ही महत्वपूर्ण है। उनकी संख्या, वितरण, वृद्धि एवं विशेषताएँ या गुण पर्यावरण के सभी स्वरूपों को समझने तथा उनकी विवेचना करने के लिए मूल पृष्ठभूमि प्रदान करते हैं। मानव पृथ्वी के संसाधनों का उत्पादन एवं उपभोग करता है। इसलिए ये जानना आवश्यक है कि एक देश में कितने लोग निवास करते हैं, वे कहाँ एवं कैसे रहते हैं, उनकी संख्याओं में वृद्धि क्यों हो रही है तथा उनकी कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं। भारतीय जनगणना हमारे देश की Jansankhya से संबंधित जानकारी हमें प्रदान करती है। सबसे पहले हम Jansankhya से संबंधित तीन प्रमुख प्रश्नों पर विचार करेंगे। एक, Jansankhya का आकार एवं वितरण। लोगों की संख्या कितनी है तथा वे कहाँ निवास करते हैं। दो, Jansankhya वृद्धि एवं Jansankhya परिवर्तन की प्रक्रिया। समय के साथ Jansankhya में वृद्धि एवं इसमें परिवर्तन कैसे हुआ। तीन, Jansankhya के गुण या विशेषताएँ, उनकी उम्र, लिंगानुपात, साक्षरता स्तर, व्यावसायिक संरचना तथा स्वास्थ्य की अवस्था क्या है। जनगणना। एक निश्चित समयांतराल में Jansankhya की आधिकारिक गणना जनगणना कहलाती है। Bharat में सबसे पहले 1872 में जनगणना की गई थी। हालाँकि 1881 में पहली बार एक संपूर्ण जनगणना की जा सकी। उसी समय से प्रत्येक 10 वर्ष पर जनगणना होती है। भारतीय जनगणना जनसांख्यिकी, सामाजिक तथा आर्थिक आंकड़ों का सबसे वृहद स्रोत है।
क्या आपने कभी जनगणना रिपोर्ट देखी है? आप अपने पुस्तकालय में इसे देख सकते हैं। पृष्ठ संख्या सत्तावन। जनसंख्या का आकार एवं वितरण। Bharat की जनसंख्या का आकार एवं संख्या के आधार पर वितरण। मार्च 2001 तक Bharat की जनसंख्या 10,280 लाख थी, जो कि विश्व की कुल जनसंख्या का 16.7 प्रतिशत थी। ये 10.2 करोड़ लोग Bharat के 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर अर्थात विश्व के स्थलीय भूभाग का 2.4 प्रतिशत के विशाल क्षेत्र में असमान रूप से वितरित हुए हैं। चित्र संख्या 6.1 जिसमें विश्व के क्षेत्रफल एवं जनसंख्या में Bharat का भाग दर्शाया गया है। पहला चित्र, जनसंख्या शेष विश्व तिरासी दशमलव तीन प्रतिशत, Bharat सोलह दशमलव सात प्रतिशत। क्षेत्रफल शेष विश्व सत्तानवे दशमलव छह प्रतिशत, Bharat दो दशमलव चार प्रतिशत। 2001 की जनगणना के अनुसार देश की सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, जहां की कुल आबादी 1660 लाख है। उत्तर प्रदेश में देश की कुल जनसंख्या का 16 प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। दूसरी ओर हिमालय क्षेत्र के राज्य सिक्किम की आबादी केवल पाँच लाख ही है तथा लक्षद्वीप में केवल साठ हजार लोग निवास करते हैं। चित्र संख्या 6.2 इसमें जनसंख्या वितरण दिखाया गया है। आंध्र प्रदेश सात दशमलव चार एक प्रतिशत, पश्चिम बंगाल सात दशमलव सात नौ प्रतिशत, बिहार आठ दशमलव शून्य दो प्रतिशत, महाराष्ट्र नौ दशमलव चार दो प्रतिशत, उत्तर प्रदेश सोलह दशमलव एक छह प्रतिशत, अन्य इक्यावन दशमलव दो प्रतिशत। Bharat की लगभग आधी आबादी केवल पाँच राज्यों में निवास करती है। ये राज्य हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल एवं आंध्र प्रदेश। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है, जिसकी आबादी Bharat की कुल जनसंख्या का केवल पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत है। ज्ञात कीजिए, Bharat में जनसंख्या के असमान वितरण का क्या कारण है? घनत्व के आधार पर Bharat में जनसंख्या वितरण। जनसंख्या घनत्व असमान वितरण का बेहतर चित्र प्रस्तुत करता है। प्रति इकाई क्षेत्रफल में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। Bharat विश्व के घनी आबादी वाले देशों में से एक है। क्या आप जानते हैं, केवल बांग्लादेश तथा जापान का जनसंख्या घनत्व Bharat से अधिक है। बांग्लादेश एवं जापान का जनसंख्या घनत्व ज्ञात कीजिए। 2001 में Bharat का जनसंख्या घनत्व 324 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था, जहां पश्चिम बंगाल का जनसंख्या घनत्व 904 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है, वहीं अरुणाचल प्रदेश में ये 13 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। चित्र 6.3 राज्य स्तरीय जनसंख्या घनत्व के असमान वितरण को दर्शाता है।
क्रियाकलाप। चित्र 6.3 का अध्ययन कर इसकी तुलना चित्र 2.4 एवं चित्र 4.7 से करें। इन मानचित्रों के बीच क्या आपको कोई संबंध नज़र आता है? 250 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम जनसंख्या घनत्व वाले राज्यों के नाम बताइए। पर्वतीय क्षेत्र तथा प्रतिकूल जलवायु अवस्थाएँ इन क्षेत्रों की विरल जनसंख्या के लिए उत्तरदायी हैं। किस राज्य का जनसंख्या घनत्व 100 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम है और क्यों? असम एवं अधिकतर प्रायद्वीपीय राज्यों का जनसंख्या घनत्व मध्यम है। पहाड़ी कटे छंटे एवं पथरीले भूभाग, मध्यम से कम वर्षा, छिछली एवं कम उपजाऊ मिट्टी इन राज्यों के जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करती है। उत्तरी मैदानी भाग एवं दक्षिण में केरल का जनसंख्या घनत्व बहुत अधिक है, क्योंकि यहाँ समतल मैदान एवं उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है तथा पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है। उत्तरी मैदान के अधिक जनसंख्या घनत्व वाले तीन राज्यों के नाम बताएँ। पृष्ठ संख्या अट्ठावन पर Bharat का मानचित्र है, जिसमें जनसंख्या घनत्व को दर्शाया गया है। चित्र संख्या 6.3 Bharat जनसंख्या घनत्व राज्यों के अनुसार सन 2001 501 से अधिक दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और केरल। दो सौ इक्यावन से 500 पंजाब, हरियाणा, झारखंड, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम एवं त्रिपुरा। 101 से 250 हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपुर, नागालैंड और मेघालय। 100 से कम जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश एवं मिजोरम। पृष्ठ संख्या उनसठ। जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन की प्रक्रिया। जनसंख्या एक परिवर्तनशील प्रक्रिया है। आबादी की संख्या, वितरण एवं संगठन में लगातार परिवर्तन होता है। ये परिवर्तन तीन प्रक्रियाओं, जन्म, मृत्यु एवं प्रवास के आपसी संयोजन के प्रभाव के कारण होता है। जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि का अर्थ होता है किसी विशेष समय अंतराल में, जैसे 10 वर्षों के भीतर, किसी देश या राज्य के निवासियों की संख्या में परिवर्तन। इस प्रकार के परिवर्तन को दो प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। पहला, सापेक्ष वृद्धि तथा दूसरा, प्रतिवर्ष होने वाले प्रतिशत परिवर्तन के द्वारा। प्रत्येक वर्ष या एक दशक में बढ़ी जनसंख्या कुल संख्या में वृद्धि का परिमाण है। पहले की जनसंख्या, जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे की जनसंख्या को बाद की जनसंख्या, जैसे 2001 की जनसंख्या से घटाकर इसे प्राप्त किया जाता है। इसे निरपेक्ष वृद्धि कहा जाता है।
Jansankhya की वृद्धि का दर पूर्ण पहलू है। इसका अध्ययन प्रतिवर्ष प्रतिशत में किया जाता है। जैसे प्रतिवर्ष दो प्रतिशत वृद्धि की दर का अर्थ है कि दिए हुए किसी वर्ष की मूल जनसंख्या में प्रत्येक सौ व्यक्तियों पर दो व्यक्तियों की वृद्धि। इसे वार्षिक वृद्धि दर कहा जाता है। Bharat की आबादी उन्नीस सौ इक्यावन में 3,610 लाख से बढ़कर 2001 में 10,280 लाख हो गई है। सारणी 6.1 Bharat की जनसंख्या वृद्धि का परिमाण एवं दर। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन कुल जनसंख्या लाख में तीन सौ इकसठ दशमलव शून्य, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि लाख में बयालीस दशमलव चार तीन, वार्षिक वृद्धि दर प्रतिशत एक दशमलव दो पाँच। वर्ष उन्नीस सौ इकसठ कुल जनसंख्या चार सौ उनतालीस दशमलव दो, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि अठहत्तर दशमलव एक पाँच, वार्षिक वृद्धि दर एक दशमलव नौ छह। वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर कुल जनसंख्या पाँच सौ अड़तालीस दशमलव दो, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि एक सौ आठ दशमलव नौ दो, वार्षिक वृद्धि दर प्रतिशत में दो दशमलव दो शून्य। वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी कुल जनसंख्या छह सौ तिरासी दशमलव तीन, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि एक सौ पैंतीस दशमलव एक सात, वार्षिक वृद्धि दर दो दशमलव दो दो। उन्नीस सौ इक्यानवे कुल जनसंख्या आठ सौ छियालीस दशमलव चार, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि एक सौ तिरसठ दशमलव शून्य नौ, वार्षिक वृद्धि दर दो दशमलव एक चार। वर्ष 2001 कुल जनसंख्या एक हजार अट्ठाईस दशमलव सात, एक दशक में सापेक्ष वृद्धि एक सौ बयासी दशमलव तीन दो, वार्षिक वृद्धि दर प्रतिशत में एक दशमलव नौ तीन। सारणी 6.1 एवं चित्र 6.4 दर्शाता है कि उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी तक जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर नियमित रूप से बढ़ रही थी। ये जनसंख्या में तीव्र वृद्धि की व्याख्या करता है, जो उन्नीस सौ इक्यावन में 3610 लाख से उन्नीस सौ इक्यासी में 6830 लाख हो गई। ज्ञात कीजिए। सारणी 6.1 से पता चलता है कि वृद्धि दर में कमी के बावजूद प्रत्येक दशक लोगों की संख्या में नियमित रूप से वृद्धि हो रही है। ऐसा क्यों? किंतु 1981 से वृद्धि दर धीरे-धीरे कम होने लगी। इस दौरान जन्म दर में तेजी से कमी आई। फिर भी केवल 1990 में कुल जनसंख्या में 1820 लाख की वृद्धि हुई थी। इतनी बड़ी वार्षिक वृद्धि इससे पहले कभी नहीं हुई। इसी पृष्ठ पर चित्र संख्या 6.4 Bharat कुल जनसंख्या एवं जनसंख्या वृद्धि दर उन्नीस सौ इक्यावन से 2001। इस चित्र में बार ग्राफ से कुल जनसंख्या को दर्शाया गया है, जो कि लाख में दिखाई गई है, और लाइन ग्राफ से वार्षिक वृद्धि की दर को दिखाया गया है। ये वार्षिक वृद्धि दर प्रतिशत में दिखाई गई है।
इस पर ध्यान देना आवश्यक है कि Bharat की आबादी बहुत अधिक है। जब विशाल जनसंख्या में कम वार्षिक दर लगाया जाता है, तब इसमें सापेक्ष वृद्धि बहुत अधिक होती है। जब 10 करोड़ जनसंख्या में न्यूनतम दर से भी वृद्धि होती है, तब भी जुड़ने वाले लोगों की कुल संख्या बहुत अधिक होती है। Bharat की वर्तमान जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि 155 लाख है, जो कि संसाधनों एवं पर्यावरण के संरक्षण को निष्क्रिय करने के लिए पर्याप्त है। वृद्धि दर में कमी जन्म दर नियंत्रण के लिए किए जा रहे प्रयासों की सफलता को प्रदर्शित करती है। इसके बावजूद जनसंख्या की वृद्धि जारी है तथा सन 2045 तक Bharat चीन को पीछे छोड़ते हुए विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला देश बन सकता है। पृष्ठ संख्या 60 जनसंख्या वृद्धि, परिवर्तन की प्रक्रिया। जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन की तीन मुख्य प्रक्रियाएँ हैं, जन्म दर, मृत्यु दर एवं प्रवास। जन्म दर एवं मृत्यु दर के बीच का अंतर जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि है। एक वर्ष में प्रति हज़ार व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है, उसे जन्म दर कहते हैं। ये वृद्धि का एक प्रमुख घटक है, क्योंकि Bharat में हमेशा जन्म दर मृत्यु दर से अधिक रहा है। एक वर्ष में प्रति हज़ार व्यक्तियों में मरने वालों की संख्या को मृत्यु दर कहा जाता है। मृत्यु दर में तेज गिरावट Bharat की जनसंख्या में वृद्धि की दर का मुख्य कारण है। 1980 तक उच्च जन्म दर एवं मृत्यु दर में लगातार गिरावट के कारण जन्म दर तथा मृत्यु दर में काफ़ी बड़ा अंतर आ गया एवं इसके कारण जनसंख्या वृद्धि दर अधिक हो गई। 1981 से धीरे-धीरे जन्म दर में भी गिरावट आनी शुरू हुई, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि दर में भी गिरावट आई। इस प्रकार के चलन का क्या कारण है? जनसंख्या वृद्धि का तीसरा घटक है प्रवास। लोगों के एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चले जाने को प्रवास कहते हैं। प्रवास आंतरिक अर्थात देश के भीतर या अंतर्राष्ट्रीय अर्थात देशों के बीच हो सकता है। आंतरिक प्रवास जनसंख्या के आकार में कोई परिवर्तन नहीं लाता है, लेकिन ये एक देश के भीतर जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करता है। जनसंख्या वितरण एवं उसके घटकों को परिवर्तित करने में प्रवास की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्रियाकलाप। एक मानचित्र पर अपने दादा दादी, नाना नानी और माता पिता के जन्म के समय से प्रवास को दर्शाइए। प्रत्येक प्रवास के कारणों की व्याख्या करने का प्रयास कीजिए। Bharat में अधिकतर प्रवास ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों की ओर होता है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अपकर्षण कारक प्रभावी होते हैं, अर्थात पुश। ये ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी एवं बेरोजगारी की प्रतिकूल अवस्थाएँ हैं तथा नगर का कर्षण प्रभाव अर्थात पुल रोजगार में वृद्धि एवं अच्छे जीवन स्तर को दर्शाता है।
प्रवास जनसंख्या परिवर्तन का एक महत्वपूर्ण घटक है। ये केवल जनसंख्या के आकार को ही प्रभावित नहीं करता, बल्कि उम्र एवं लिंग के दृष्टिकोण से नगरीय एवं ग्रामीण जनसंख्या की संरचना को भी परिवर्तित करता है। Bharat में ग्रामीण नगरीय प्रवास के कारण शहरों तथा नगरों की जनसंख्या में नियमित वृद्धि हुई है। उन्नीस सौ इक्यावन में कुल जनसंख्या की 17.29 प्रतिशत नगरीय जनसंख्या थी, जो 2001 में बढ़कर 27.78 प्रतिशत हो गई। एक दशक अर्थात उन्नीस सौ इक्यानवे से 2000 के भीतर 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या 23 से बढ़कर 35 हो गई है। पृष्ठ संख्या इकसठ। आयु संरचना। किसी देश में जनसंख्या की आयु संरचना वहाँ के विभिन्न आयु समूहों के लोगों की संख्या को बताता है। ये जनसंख्या की मूल विशेषताओं में से एक है। एक व्यक्ति की आयु, उसकी इच्छा, खरीदारी तथा काम करने की क्षमता को पर्याप्त रूप से प्रभावित करती है। परिणाम स्वरूप बच्चे, वयस्क एवं वृद्धों की संख्या एवं प्रतिशत किसी भी क्षेत्र के आबादी के सामाजिक एवं आर्थिक ढांचे की निर्धारक होती है। किसी राष्ट्र की आबादी को सामान्यतः तीन वर्गों में बांटा जाता है। बच्चे सामान्यतः पंद्रह वर्ष से कम। ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील नहीं होते हैं तथा इनको भोजन, वस्त्र एवं स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध कराने की आवश्यकता होती है। वयस्क पंद्रह से उनसठ वर्ष। ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील तथा जैविक रूप से प्रजननशील होते हैं। ये जनसंख्या का कार्यशील वर्ग है। वृद्ध उनसठ वर्ष से अधिक। ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील या अवकाश प्राप्त हो सकते हैं। ये स्वैच्छिक रूप से कार्य कर सकते हैं, लेकिन भर्ती प्रक्रिया के द्वारा इनकी नियुक्ति नहीं होती है। इस पृष्ठ पर चित्र संख्या 6.5, जिसमें Bharat में उम्र संरचना का विवरण दिया गया है। वयस्क अट्ठावन दशमलव सात प्रतिशत, वृद्ध छह दशमलव नौ प्रतिशत और बच्चे चौंतीस दशमलव चार प्रतिशत। बच्चों तथा वृद्धों का प्रतिशत जनसंख्या के आश्रित अनुपात को प्रभावित करता है, क्योंकि ये समूह उत्पादक नहीं होते हैं। क्रियाकलाप। एक, आप अपने क्षेत्र में ऐसे कितने बच्चों को जानते हैं जो कि घरेलू सहायकों एवं श्रमिकों के रूप में कार्य करते हैं? दो, आपके क्षेत्र में कितने वयस्क बेरोजगार हैं? तीन, आप इसके कारणों के बारे में क्या सोचते हैं? लिंग अनुपात। प्रति एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को लिंग अनुपात कहा जाता है। ये जानकारी किसी दिए गए समय में समाज में पुरुषों एवं महिलाओं के बीच समानता की सीमा मापने के लिए एक महत्वपूर्ण सामाजिक सूचक है। देश में लिंग अनुपात प्रायः महिलाओं के पक्ष में नहीं होता है।
ऐसा क्यों होता है, इसका पता लगाइए। सन उन्नीस सौ इक्यावन से 2001 के बीच के लिंग अनुपात को सारणी 6.2 में दर्शाया गया है। सारणी 6.2 Bharat लिंग अनुपात उन्नीस सौ इक्यावन से 2001। जनगणना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन, लिंग अनुपात प्रति हजार पुरुषों पर महिलाएँ 946। वर्ष 1961 लिंग अनुपात 941। वर्ष 1971 लिंग अनुपात 930। वर्ष 1981 लिंग अनुपात 934। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे लिंग अनुपात नौ सौ उनतीस और वर्ष 2001 प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं का लिंग अनुपात 933। क्या आप जानते हैं केरल में प्रति एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या एक हजार अट्ठावन है। पुडुचेरी में प्रति एक हजार पर एक हजार एक है, जबकि दिल्ली में प्रति एक हजार पर 821 तथा हरियाणा में प्रति एक हजार पर केवल 861 है। इस प्रकार की विभिन्नताओं का क्या कारण हो सकता है? ज्ञात कीजिए, सबसे अधिक महिला साक्षरता दर कौन से राज्य की है और क्यों? साक्षरता दर। साक्षरता किसी Jansankhya का बहुत ही महत्वपूर्ण गुण है। स्पष्टतः केवल एक शिक्षित और जागरूक नागरिक ही बुद्धिमत्तापूर्ण निर्णय ले सकता है और शोध एवं विकास के कार्य कर सकता है। साक्षरता स्तर में कमी आर्थिक प्रगति में एक गंभीर बाधा है। सन 2001 की जनगणना के अनुसार एक व्यक्ति जिसकी आयु सात वर्ष या उससे अधिक है, जो किसी भी भाषा को समझकर लिख या पढ़ सकता है, उसे साक्षर की श्रेणी में रखा जाता है। Bharat की साक्षरता के स्तर में धीरे-धीरे सुधार हो रहा है। 2001 की जनगणना के अनुसार देश की साक्षरता दर चौंसठ दशमलव आठ चार प्रतिशत है, जिसमें पुरुषों की साक्षरता दर पिछहत्तर दशमलव दो छह प्रतिशत एवं महिलाओं की तिरपन दशमलव छह सात प्रतिशत है। साक्षरता दरों में इस प्रकार का अंतर क्यों है? पृष्ठ संख्या बासठ। व्यावसायिक संरचना। आर्थिक रूप से क्रियाशील Jansankhya का प्रतिशत विकास का एक महत्वपूर्ण सूचक होता है। विभिन्न प्रकार के व्यवसायों के अनुसार किए गए Jansankhya के वितरण को व्यावसायिक संरचना कहा जाता है। किसी भी देश में विभिन्न व्यवसायों को करने वाले भिन्न-भिन्न लोग होते हैं। व्यवसायों को सामान्यतः प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है। प्राथमिक, इनमें कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण एवं मछली पालन तथा खनन आदि क्रियाएँ शामिल हैं। द्वितीयक क्रियाकलापों में उत्पादन करने वाले उद्योग, भवन एवं निर्माण कार्य आते हैं।
तृतीयक क्रियाकलापों में परिवहन, संचार, वाणिज्य, प्रशासन तथा सेवाएँ शामिल हैं। विकसित एवं विकासशील देशों में विभिन्न क्रियाकलापों में कार्य करने वाले लोगों का अनुपात अलग-अलग होता है। विकसित देशों में द्वितीयक एवं तृतीयक क्रियाकलापों में कार्य करने वाले लोगों की संख्या का अनुपात अधिक होता है। विकासशील देशों में प्राथमिक क्रियाकलापों में कार्यरत लोगों का अनुपात अधिक होता है। Bharat में कुल जनसंख्या का चौंसठ प्रतिशत भाग केवल कृषि कार्य करता है। द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों की संख्या का अनुपात क्रमशः तेरह तथा बीस प्रतिशत है। वर्तमान समय में बढ़ते हुए औद्योगिकरण एवं शहरीकरण में वृद्धि होने के कारण द्वितीय एवं तृतीय क्षेत्रों में व्यावसायिक परिवर्तन हुआ है। स्वास्थ्य। स्वास्थ्य जनसंख्या की संरचना का एक महत्वपूर्ण घटक है, जो कि विकास की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। सरकारी कार्यक्रमों के निरंतर प्रयास के द्वारा Bharat की जनसंख्या के स्वास्थ्य स्तर में महत्वपूर्ण सुधार हुआ है। मृत्यु दर जो सन उन्नीस सौ इक्यावन में प्रति हजार पच्चीस थी, 2001 में घटकर प्रति हजार आठ दशमलव एक रह गई है। औसत आयु जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में सैंतीस दशमलव सात वर्ष थी, बढ़कर 2001 में चौंसठ दशमलव छह वर्ष हो गई है। महत्वपूर्ण सुधार बहुत से कारकों जैसे जन स्वास्थ्य, संक्रामक बीमारियों से बचाव एवं रोगों के इलाज में आधुनिक तकनीकों के प्रयोग के परिणाम स्वरूप हुआ है। महत्वपूर्ण उपलब्धियों के बावजूद Bharat के लिए स्वास्थ्य का स्तर एक मुख्य चिंता का विषय है। प्रति व्यक्ति कैलोरी की खपत अनुशंसित स्तर से काफी कम है तथा हमारी जनसंख्या का एक बड़ा भाग कुपोषण से प्रभावित है। शुद्ध पीने का पानी तथा मूल स्वास्थ्य रक्षा सुविधाएँ ग्रामीण जनसंख्या के केवल एक तिहाई लोगों को उपलब्ध हैं। इन समस्याओं को एक उचित जनसंख्या नीति के द्वारा हल करने की आवश्यकता है। किशोर जनसंख्या। Bharat की जनसंख्या का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण इसकी किशोर जनसंख्या का आकार है। ये Bharat की कुल जनसंख्या का पांचवां भाग है। किशोर प्रायः 10 से 19 वर्ष की आयु वर्ग के होते हैं। ये भविष्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण मानव संसाधन है। किशोरों के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ बच्चों तथा वयस्कों से अधिक होती हैं। कुपोषण से इनका स्वास्थ्य खराब तथा विकास अवरोधित हो सकता है, परंतु Bharat में किशोरों को प्राप्त भोजन में पोषक तत्व अपर्याप्त होते हैं। बहुत सी किशोर बालिकाएँ रक्तहीनता से पीड़ित रहती हैं। विकास की प्रक्रिया में उनकी समस्याओं पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया। किशोर बालिकाओं को अपनी समस्याओं के प्रति संवेदनशील बनाना चाहिए।
शिक्षा के प्रसार तथा इसमें सुधार के द्वारा उनमें इन समस्याओं के प्रति जागरूकता बढ़ाई जा सकती है। पृष्ठ संख्या तिरसठ। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति। परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक व्यक्ति के स्वास्थ्य एवं कल्याण को सुधारा जा सकता है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए Bharat सरकार ने उन्नीस सौ बावन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम को प्रारंभ किया। परिवार कल्याण कार्यक्रम जिम्मेदार तथा सुनियोजित पितृत्व को बढ़ावा देने के लिए कार्यरत है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 कई वर्षों के नियोजित प्रयासों का परिणाम है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 14 वर्ष से कम आयु के बच्चे को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने, शिशु मृत्यु दर को प्रति एक हजार में 30 से कम करने, व्यापक स्तर पर टीका रोधी बीमारियों से बच्चों को छुटकारा दिलाने, लड़कियों की शादी की उम्र को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करने तथा परिवार नियोजन को एक जन केंद्रित कार्यक्रम बनाने के लिए नीतिगत ढांचा प्रदान करती है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 और किशोर। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 ने किशोर और किशोरियों की पहचान जनसंख्या के उस प्रमुख भाग के रूप में की जिस पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। पौषणिक आवश्यकताओं के अतिरिक्त इस नीति में अवांछित गर्भधारण और यौन संबंधों से प्रसारित बीमारियों से किशोर किशोरियों की संरक्षा जैसी अन्य महत्वपूर्ण आवश्यकताओं पर भी जोर दिया गया है। इसके द्वारा ऐसे कार्यक्रम चलाए गए जिनका उद्देश्य देर से विवाह और देर से संतानोत्पत्ति को प्रोत्साहित करना, किशोर किशोरियों को असुरक्षित यौन संबंध के कुप्रभावों के बारे में शिक्षित करना, गर्भ निरोधक सेवाओं को पहुंच और खरीद के भीतर बनाना, खाद्य संपूरक और पौष्टिक सेवाएं उपलब्ध करवाना और बाल विवाह को रोकने के कानूनों को सुदृढ़ करना है। किसी भी राष्ट्र के लिए वहां के लोग बहुमूल्य संसाधन होते हैं। एक शिक्षित एवं स्वस्थ जनसंख्या ही कार्यक्षम शक्ति प्रदान करती है। पृष्ठ संख्या चौसठ। अभ्यास। प्रश्न एक, यहाँ दिए गए चार विकल्पों में सही विकल्प चुनिए। एक, इस क्षेत्र में प्रवास आबादी की संख्या, वितरण एवं संरचना में परिवर्तन लाता है। क, प्रस्थान करने वाले क्षेत्र में। ख, आगमन वाले क्षेत्र में। ग, प्रस्थान एवं आगमन दोनों क्षेत्रों में। घ, इनमें से कोई नहीं। दो, जनसंख्या में बच्चों का एक बहुत बड़ा अनुपात इनमें से किसका परिणाम है? क, उच्च जन्म दर। ख, उच्च मृत्यु दर। ग, उच्च जीवन दर। घ, अधिक विवाहित जोड़े। तीन, इनमें से कौन सा एक जनसंख्या वृद्धि का परिमाण दर्शाता है? क, एक क्षेत्र की कुल जनसंख्या। ख, प्रत्येक वर्ष लोगों की संख्या में होने वाली वृद्धि। ग, जनसंख्या वृद्धि की दर। घ, प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। चार, 2001 की जनगणना के अनुसार एक साक्षर व्यक्ति वो है, क, जो अपने नाम को पढ़ एवं लिख सकता है, ख, जो किसी भी भाषा में पढ़ एवं लिख सकता है, ग, जिसकी उम्र सात वर्ष है तथा वो किसी भी भाषा को समझ के साथ पढ़ एवं लिख सकता है, या घ, जो पढ़ना लिखना एवं अंक गणित तीनों जानता है। प्रश्न दो, इनके उत्तर संक्षेप में दें। एक, जनसंख्या वृद्धि के महत्वपूर्ण घटकों की व्याख्या करें। दो, 1981 से Bharat में जनसंख्या की वृद्धि दर क्यों घट रही है? तीन, आयु संरचना, जन्म दर एवं मृत्यु दर को परिभाषित करें। चार, प्रवास जनसंख्या परिवर्तन का एक कारक। प्रश्न तीन, जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन के बीच अंतर स्पष्ट करें। चार, व्यावसायिक संरचना एवं विकास के बीच क्या संबंध है? पाँच, स्वस्थ जनसंख्या कैसे लाभकारी है? और छह, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की मुख्य विशेषताएँ क्या हैं? परियोजना कार्य। एक प्रश्नावली बनाकर कक्षा की जनगणना कीजिए। प्रश्नावली में कम से कम पाँच प्रश्न होने चाहिए। ये प्रश्न विद्यार्थियों के परिवारजनों, कक्षा में उनकी उपलब्धि, उनके स्वास्थ्य आदि से संबंधित हों। प्रत्येक विद्यार्थी को वो प्रश्नावली भरनी चाहिए। बाद में सूचना को संख्याओं में प्रतिशत में संग्रहित कीजिए। इस सूचना को वृत्त रेखा, दंड आरेख या अन्य किसी प्रकार से प्रदर्शित कीजिए। पाठ संख्या छह समाप्त। पृष्ठ संख्या पैंसठ। शब्दावली। अवदाब। ऋतु विज्ञान या जलवायु विज्ञान में इसका अभिप्राय अपेक्षाकृत निम्न वायुदाब वाले क्षेत्रों से होता है। अवसादी शैलें। अवसादों से बनी हुई शैलें जिनमें प्रायः परतदार संरचना होती है। आग्नेय शैलें। वे शैलें जो मैग्मा या लावा के पृथ्वी की सतह या पृथ्वी के भीतर जम जाने से बनती हैं। आधार जनसंख्या। दिए गए निश्चित समय में किसी क्षेत्र की कुल जनसंख्या। आश्रित अनुपात। आश्रित आयु पंद्रह वर्ष से कम एवं साठ वर्ष से अधिक एवं आर्थिक रूप से सक्रिय आयु पंद्रह से उनसठ वर्ष के लोगों के बीच का अनुपात। आंतरिक अपवाह। एक ऐसा अपवाह तंत्र जिसमें नदियों का जल महासागरों में नहीं पहुँचता, वरन आंतरिक समुद्रों या झीलों में गिरता है। उच्चावच, धरातल अथवा समुद्र की तलहटी पर प्राकृतिक रूपरेखा में पाए जाने वाले ऊंचाइयों के अंतर को उच्चावच कहते हैं। उपमहाद्वीप, एक बहुत बड़ा भूखंड जो महाद्वीप के शेष भाग से एक पृथक भौगोलिक इकाई के रूप में स्पष्टतया अलग होता है। किशोरावस्था किशोरावस्था वो आयु है जब कोई व्यक्ति बाल्यावस्था से अधिक आयु का होता है, किंतु उसकी आयु प्रौढ़ से कम होती है।
ऐसा व्यक्ति प्रायः 10 से 19 वर्ष के आयु वर्ग में होता है। जनसंख्या का घनत्व प्रति इकाई क्षेत्रफल में, जैसे एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या। जनसंख्या की वृद्धि दर। जनसंख्या की वृद्धि दर जनसंख्या बढ़ने की गति बताता है। वृद्धि दर में बढ़ी हुई जनसंख्या की आधार वर्ष की जनसंख्या से तुलना की जाती है। इसे वार्षिक या दशकीय गति से ज्ञात किया जाता है। जन्म दर प्रति एक हज़ार व्यक्तियों में जन्म लेने वाले जीवित शिशुओं की संख्या। जलहोड़ मैदान, नदियों द्वारा बहाकर लाई गई महीन गाद या शिला कणों वाली कांप अथवा जलोढ़ मिट्टी के निक्षेपण से बना समतल भूभाग। जीवन प्रत्याशा, प्रत्येक व्यक्ति की औसत आयु। जीवोम, एक सी जलवायु दशाओं वाले क्षेत्रों में विभिन्न वर्गों में पाए जाने वाले पादप समूह। झील, एक जलराशि जो पृथ्वी की सतह के गर्त या गड्ढे में हो और चारों ओर से पूर्णतया स्थल से घिरी हो। नवीन अथवा युवा पर्वत, पृथ्वी के भूपटल के नवीनतम दौर में बने मोड़दार या वलित पर्वत जैसे हिमालय, एल्प्स, एंडीज तथा रॉकी पर्वत। निमज्जन, जलवायु विज्ञान में यह हवा की नीचे जाने वाली गति है। भूगर्भ विज्ञान में इसका अभिप्राय धरातल की सतह के नीचे धंसने की क्रिया से है। नेशनल पार्क, एक आरक्षित क्षेत्र जहाँ प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीव जंतुओं तथा प्राकृतिक पर्यावरण को सुरक्षित रखा जाता है। पठार, विस्तृत ऊपर उठा हुआ एक भूभाग जिसके ऊपर का भाग अपेक्षाकृत समतल हो और किनारे तेज ढाल वाले हों। पृष्ठ संख्या छियासठ। पर्यावरण, वो परिवेश अथवा परिस्थितियाँ जिसमें एक व्यक्ति अथवा वस्तु रहती है और अपना विशेष आचरण स्वभाव विकसित करती है। इसके अंतर्गत भौतिक तथा सांस्कृतिक दोनों तत्व आते हैं। पर्वत, पृथ्वी के धरातल का ऊपर की ओर उठा हुआ एक भाग जो काफी ऊँचा होता है और साधारणतया तीव्र ढालों वाला होता है। पशु पक्षी, किसी दिए हुए क्षेत्र की जैव संपदा। प्रवसन, लोगों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर बसना प्रवसन कहलाता है। आंतरिक प्रवसन का अर्थ है लोगों का एक ही देश में आना जाना तथा बाह्य प्रवसन का अर्थ है लोगों का एक देश से दूसरे देश में आना जाना। जब लोग एक देश से दूसरे देश में आते हैं तो इसे अप्रवास अर्थात इमिग्रेशन कहते हैं और जब वे उस देश को छोड़ते हैं तब इसे उत्प्रवास अर्थात एमिग्रेशन कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र, एक तंत्र जो भौतिक पर्यावरण तथा उसमें रहने वाले जीवों से मिलकर बना है। भ्रंश, आंतरिक हलचलों के कारण भूपृष्ठ पर पड़ी दरारें जिनके सहारे चट्टानें खिसक जाती हैं। भारतीय भूभाग, Bharat का वो भाग जो कि जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक तथा गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है।
भारतीय मानक समय। Bharat की मानक मध्याह्न रेखा का स्थानीय समय सारे Bharat का प्रमाणित समय माना जाता है, जो है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर। भूगर्भीय, पृथ्वी के भीतर उत्पन्न होने वाली शक्तियाँ जो धरातल की भू आकृतियों में विस्तृत परिवर्तन के लिए उत्तरदायी होती हैं। भूगर्भीय प्लेट, पर्पटी प्लेटों की गति की वैज्ञानिक संकल्पना। भूसन्नति, भूपर्पटी में बृहत गर्त अथवा द्रोणी या सैकड़ों किलोमीटर तक फैली एक गहरी खाई, जिसका तल दोनों किनारों की भूसंहतियों से अपरिदित मलबे के निष्पेक्षण के कारण धीरे-धीरे धंसता जाता है। फलस्वरूप अवसादी शैलों की मोटी परतों का निर्माण होता है। मृत्यु दर, प्रति एक हजार Jansankhya पर एक वर्ष में मरने वाले लोगों की संख्या को मृत्यु दर कहते हैं। मानसून, एक बड़े क्षेत्र में पवनों का बिल्कुल उल्टी दिशा में बहना, जिससे ऋतु या मौसम में अंतर उत्पन्न हो जाता है। मिलियन प्लस सिटी, दस लाख से अधिक Jansankhya वाले शहर। मैदान, समतल अथवा बहुत कम ढाल वाली भूमि का एक विस्तृत क्षेत्र। रूपांतरित या कार्यांतरित शैलें, पूर्व निर्मित आग्नेय अथवा अवसादी शैलों पर अधिक दबाव या ताप के कारण भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन द्वारा बनी नई शैलें। लिंगानुपात, Bharat में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। लेगून, खारे पानी की झील जो समुद्र से बालू अवरोधों तथा समुद्री जीवाओं के कारण बनती है। वनस्पति, किसी क्षेत्र के प्राकृतिक पेड़-पौधों का आवरण। वलय, पृथ्वी की पपड़ी पर दबाव पड़ने से किसी क्षेत्र की शैल परतों में पड़ने वाले मोड़ या वलय। स्थलमंडलीय प्लेटें, दुर्बलता मंडल के ऊपर तैरने वाले महाद्वीपीय भूपृष्ठ या महासागरीय अधस्थल के बड़े-बड़े भाग। स्थानीय समय, किसी स्थान का वो समय जब सूर्य ठीक मध्य में चमकता है।
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.